इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cdpin 20 tablet high blood pressure यानी कि हाइपरटेंशन के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह कैल्शियम चैनल ब्लॉकर नामक दवाओं की श्रेणी से संबंधित है जो ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करती है। यह दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। एंजाइना यानी कि हृदय संबंधित सीने में दर्द को रोकने के लिए इसे भी लेने की सलाह दी जाती है। Cdpin 20 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। Dose आपकी कंडीशन की गंभीरता पर निर्भर करती है। आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या बिना खाए ले सकते हैं, लेकिन प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेना सबसे अच्छा है। डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें। अपने आप इस दवा को लेना बंद न करें, चाहे आप बेहतर महसूस कर रहे हों, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर में अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। इसके कारण अचानक होने वाली बढ़ोतरी की पहचान करना मुश्किल हो जाता है और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपना वजन घटाना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में भी मदद करेगा। इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में थकान, एडिमा यानी कि पैरों में सूजन, नींद आना, चक्कर आना, फ्लशिंग, हृदय की असामान्य धड़कन यानी कि दिल की धड़कन बढ़ जाना और सिर दर्द शामिल हैं। अगर इनमें से कोई भी आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। पैर या टखनों में सूजन और दिल की धड़कन बढ़ जाना जैसे साइड इफ़ेक्ट की गंभीरता अन्य समान वर्ग की दवाओं की अपेक्षा कम होती है। स्टडी दिखाया है कि इसका किडनी पर भी एक सुरक्षात्मक असर होता है। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर, किडनी या हृदय की कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं, विशेष रूप से जिनका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर या हृदय के इलाज के लिए किया जाता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको अपना ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।